हाई फ्रेंड्स वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स आज में आप लोगों के लिए ट्रिग्नोमेट्रिकल जो फंक्शन है उसके आएंपी फॉर्मूलेस बताने वाली हूँ तो वीडियो को स्टार्टिंग से पुरा एंग तक देखिएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती है सबसे फर्स्ट नंबर वाला देखिए साइन स्क्वेल थीटा प्लस कॉस स्क्वेल थीटा एक कोल्स टू वन ठीके इसको आप कैसे याद रखेंगे एस और सी ठीके तो एस और सी इस तरह से आपको याद रखना है स्कॉल स्क्वेल थीटा-इस इसमनब तूर्मिली ये जो तिन फॉर्मुले हैं सब्स्क्राइब करें फॉर्मुले को असे तूर्मुली Northeast तो आपको चीजार और्या सकते हैं आपको सबहरें तीनaaa फॉर्मुले को उससे आदा आप रख सकते हैं फिर उसके आद में फर्स्ट नमर वाला देखिए साइन स्क्वेर थीटा प्लस कॉस स्क्वेर थीटा एक कॉल्स टू वन इससे कैसे चार फॉर्मूले बनेंगे तो वो मैं आपको बता देती हूं सबसे फर्स्ट जो फॉर्मूला वनेगा वो होगा साइन स्क्वेर थीटा एक कॉल्स टू यहाँ पर दीखिए जो प्लस में है तो यह माइनस में आजाएगा कॉस ठीक है तो वन माइनस कॉस स्क्वेर थीटा अब यहाँ पर स्क्वेर लगा है तो स्क्वेर हटाएंगे तो य यह बाला फॉर्मूला बनेगा ठीक है यहां पर फिर यहां पर कॉस कोल सडू स्क्वैर लगा यह इस एक स्क्वैरा सेंगे इसक्वैर स्क्वेकश फ़र्मौल आपको याद रखना है इसको हमें चार फ़र्मौले बनानी है तो देखते हैं तो यहां पर स्क्वेकश लगा है तो यह अंडर रूड लग जाएगा तो यहां वाला फ़र्मौल वनेगा फिर वैसे ही हम यह 10 वाला देखेंगे इसको बहुत से लोग गलत कर देते हैं आपको इसको mistake नहीं करना है यह मेन वाला formula है sec square theta minus 10 square theta equals to 1 तो यहाँ पर देखें यह 10 square theta है यह हम इसी साइट रहने देंगे लेकिन यह sec square theta minus 1 ठीक है तो इसमें आपको ऐसा करना है यह वाला formula इसमें कोई भी गलती मत करना यह सोचना कि जो यह 10 है इसको हम इस तरफ ले गए और जो 1 है इसको इस तरफ ले आए ठीक है तो minus में आजाएगा 1 उसके बाद में 10 theta equals to यह root में आजाएगा यहाँ पर square लगा है तो यहाँ पर under root sec square theta minus 1 फिर third वाला formula देखेंगे गाई cos x square theta minus cot square theta equals to 1 इसको आपको याद रखना है सबसे पहले ठीक है तो यह c से start हो रहा है और यह भी c से start हो रहा है तो यह जाएगा cos x square theta यह देखें minus में है तो यहाँ पर यह plus में आ जाएगा cot को इस तरफ ले जाएगे तो इससे क्या first वाला formula क्या बनेगा cos x square theta equals to 1 plus cot square theta तीक है minus में है तो plus में आ जाएगे हैं यहाँ पर अब यहाँ पर square लगा है तो root लगा देंगे तो यह root में हो जाएगा उसके बाद में देखें cot square theta इस वाले formula को कैसे बनाना है वो मैं बता दूँगी आपको तीक है तो देखे cot square theta इसमें आपको कुछ नहीं करना है यह जो cot है इसको आपको right side में ले जाना है मतलब जो इस तरफ लिखा है तो इस तरफ लिख लेंगे cot तो यह minus में था तो यह plus में आ जाएगा इस तरफ उसके बाद में cos square theta minus 1 यह देखे minus इस तरफ यह plus में था इस तरफ आ जाएगा और यह वाला जो है वो इस तरफ पहुँच जाएगा तो यह जाएगा cot square theta equals to cos square theta minus 1 फिर cot theta यह square है यहाँ पर square की जगा पर हम under root लगा देंगे तो यह जाएगा cos square theta minus 1 तो गाइस आज की वीडियो में इतना है वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए इससे हमारा motivation बढ़ता है और साथी साथ में चैनल को subscribe कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस आपको लेकर आऊंगी ठीक है और इस वीडियो की PDF आप description box से download कर सकते है तो गाइस आज की वीडियो में इतना है thank you so much बाइ गाइस